नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों ब्रेकिंग न्यूज है, उत्तर प्रदेश में प्राथमिक TGT, PGT, LT grade, assistant professor आदि समस्त प्रकार की भर्तियों के लिए नया बोर्ड बन गया है। आपको इस बोर्ड, इस वीडियो में इस बोर्ड के बारे में जानकारी दी जाएगी कि किस तरह से आखिर अब आपकी भर्तियां कराई जाएंगी। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि CP Smart Classes का अपना मोबाइल एप्लीकेशन है जो गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। आप इसको सर्च करके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन के माध्यम से हम समस्त प्रकार की शिक्षक भर्तियों की तैयारी कराते हैं, चाहे वो पीआरटी की हो, टीजीटी की हो, पीजीटी की हो, lt grade की हो या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर की हो, केवीएस की हो, डी ट्रिपल एस बी की हो या फिर एनवीएस की हो या यूपी की हो। तो इस समय केवीएस के फॉर्म भरे गए हैं, आप सबको मालूम है। और यहाँ पे आज ही एक नया कोर्स पीआरटी म्यूजिक के लिए लॉन्च किया गया है और इस कोर्स को परचेज करने पर आज जो है 10 कूपन दिए गए हैं। उन कूपन को यूज करके आप इस कोर्स पे डिस्काउंट पा सकते हैं। तो जल्दी से एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और अपने कोर्स को परचेज कीजिए। केवल 10 कूपन आज के लिए दिए गए हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए आप जो है व्हाट्सएप कर सकते हैं eight two nine nine two two six nine six zero number पे। केवीएस म्यूजिक का ये कोर्स है, इसके बारे में आप एंट्री केवीएस म्यूजिक लिख के व्हाट्सएप कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है, आज सुबह से ही सोशल मीडिया में ये न्यूज़ उड़ रही है कि एक नया आयोग बनेगा और समस्त प्रकार की भर्तियां उसी आयोग से कराई जाएंगी। और यहाँ तक भी कहा जा रहा है कि चाहे प्राथमिक भर्ती हो, माध्यमिक भर्ती हो या उच्च, अ, शिक्षा सेवा आयोग वाली भर्तियाँ हो या फिर जो है टेक्निकल शिक्षकों की भर्तियाँ हो, वो सभी प्रकार की भर्तियाँ इसी आयोग के माध्यम से कराई जाएंगी। तो इसका जो प्रारूप है ये आप देख सकते हैं, जो प्रारूप बनाया गया है इसके तीन श्रेणियों में मुख्यतः इसको बांटा गया है। का वर्गीय श्रेणी, खा वर्गीय श्रेणी, गा वर्गीय श्रेणी। इसमें जो है का वर्गीय श्रेणी में उच्च शिक्षा में सहायक आचार्य एवं महाविद्यालयों में प्राचार्यों के चयन संबंधी सेवाएं समाहित होंगी, जैसे कि असिस्टेंट प्रोफेसर वगैरह की भर्तियां इसमें आएंगी। खा वर्गीय सेवाओं में माध्यमिक शिक्षा में प्रधानाचार्य, प्रवक्ता एवं lt grade शिक्षकों की नियुक्ति संबंधित इसमें भर्तियां आएंगी और इसी में टीजीटी भी आएगी। गा वर्गीय श्रेणी में प्राथमिक शिक्षा में सहायक अध्यापकों की नियुक्ति कराई जाएगी। और इसके जो है आयोग का जो आयोग जो बनाया जाएगा इसमें एक पद अध्यक्ष का होगा और 14 सदस्यों से, अ, पद इसके भरे जाएंगे, यानी कि एक अध्यक्ष और 14 सदस्य होंगे।
बाकी इसमें अर्हता वगैरह दिया गया है, आयु आयु वगैरह दी गई है, सिक्सटी फाइव ईयर्स मैक्सिमम आयु होनी चाहिए। और जो सदस्य होंगे उनको दो कैटेगरी में बांटा गया है, आठ और छः, चौदह सदस्य हैं, आठ सदस्य अलग कैटेगरी के, छः सदस्य अलग कैटेगरी के। क्रम संख्या एक से आठ तक के सदस्यों के अर्हता, एक से लेकर आठ तक के सदस्यों की अर्हता जो है शुरुआत के जो आठ सदस्य होंगे उनका मानक जो है उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग अधिनियम 1980 के तहत निर्धारित योग्यता से होगा। और नौ से चौदह तक के जो सदस्य होंगे उनकी अर्हता योग्यता माध्यम माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग में निर्धारित अध्यक्ष या सदस्य की योग्यता से होगी। यानी कि जो बाकी जो इसमें आयोग हैं वो भंग कर दिए जाएंगे और इन्हीं इसी आयोग के माध्यम से भर्तियां की जाएंगी। आयोग का निर्णय जो होगा इसमें भर्ती कराने पर होगा कि ये भर्ती किस तरह से कराई जाएगी और आयोग में निर्णय सदस्यों के बहुमत के आधार पर लिया जाएगा। जैसे किसी भी कोई भी नया डिसीजन होगा तो सदस्यों के द्वारा मताधिकार का प्रयोग किया जाएगा और मताधिकार का प्रयोग तब किया जाएगा जब कोई चीज़ कोई डिसीजन टाई हो जाएगा, यानी कि बहुमत नहीं हो पाएगा। वैसे जो बहुमत के आधार पर ही यहाँ पे भर्तियाँ की जाएंगी, मतलब भर्तियाँ क्या सभी प्रकार के जो डिसीजन लिए जाएंगे वो उसी के अनुरूप लिए जाएंगे। परीक्षा नियंत्रक का भी एक पद होगा जो परीक्षाओं को सफलतापूर्वक संचालन हेतु और बाकी अन्य गोपनीयता एवं शुचिता जो होती है उसको वो भंग ना हो, उन सब चीज़ों की देखभाल करेंगे। आयोग की शक्ति और कार्य के बारे में यहाँ बताया गया है। तो इसमें प्राचार्यों, सहायक आचार्यों एवं माध्यमिक के प्रधानाचार्य, प्रवक्ता, lt grade teacher, प्राथमिक में सहायक अध्यापकों के नियुक्ति हेतु अलग अलग परीक्षाएं, साक्षात्कार करा सकेंगे। इनके पास इतनी ये जो है शक्ति होगी और उनके कार्य जो होंगे उसमें भी पैनल वगैरह में इनके अलग अलग बटे होंगे। जैसे आयोग को परीक्षा प्रणाली, परीक्षकों, प्रश्निकों, साक्षात्कार साक्षात्कारकर्ताओं की नियुक्ति, इन सब करने का अधिकार होगा। तो ये काफ़ी सशक्त जो है ये होने वाला है। और यहाँ पे उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में जो परीक्षा होगी वो किस तरह की होगी वो यहाँ पे साफ साफ लिखा है। सामान्य ज्ञान तीस अंक का होगा, सत्तर अंक का साक्षात्कार एवं साक्षात्कार तीस अंक का, सामान्य ज्ञान तीस अंक का और विषय का सत्तर, तीस सामान्य ज्ञान, सत्तर विषय और तीस अंक साक्षात्कार, कुल 130 अंकों पर जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती होगी यहाँ पे। और इसी तरह से खा वर्गीय सेवाओं में संबंधित विषय एवं सामान्य ज्ञान की लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार हेतु निर्धारित अंक के अनुसार मेरिट का निर्धारण होगा। यही अभ्यर्थी आदि जो है प्रशिक्षित स्नातक अथवा राज्य सरकार द्वारा अन्य lt grade की योग्यता धारण करते हो तो वो इस पद के लिए भी लिखित परीक्षा में आर्य होंगे। तो lt grade की जो परीक्षा होगी उसमें जो है यहाँ पे बता दिया गया है कि किस तरह से सामान्य ज्ञान की लिखित परीक्षा होगी और साक्षात्कार होगा और विषय की परीक्षा होगी। यानी कि जीके आपके परीक्षा में जैसा आता है lt grade में उसी तरह से आएगा, लिखित परीक्षा में विषय आता है तो वो भी आएगा और साक्षात्कार भी होगा। आगे यहाँ पे लिखा है कि साथ ही साथ सामाजिक विज्ञान एवं विज्ञान के दो विषयों के आधार पर lt grade की अलग परीक्षाएं भी आयोजित की जा सकेंगी। मेरिट का निर्धारण लिखित परीक्षा साक्षात्कार के अंकों के साथ होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब आप इतना मान के चलिए कि lt grade परीक्षा में साक्षात्कार होगा और इसमें निगेटिव मार्किंग भी दी गई है। प्राथमिक शिक्षकों के बारे में भी बताया गया है कि एक बटे चार अंक की निगेटिव मार्किंग होगी। सी टी ई टी या फिर यू पी टी ई टी जो है वो आपको पास करनी होगी और उसके बाद आपको इसकी जो लिखित परीक्षा एक अन्य होती है शिक्षक भर्ती की, वो आपको पास करना होगा। तो थोड़ा डिटेल में हम आपको बता दें, इसमें देखिए जो लिखा हुआ है उसके हिसाब से प्राथमिक शिक्षा में सहायक अध्यापकों की भर्ती हेतु साक्षात्कार नहीं होगा। पहली बात, प्राथमिक में साक्षात्कार नहीं होगा। इस परीक्षा में अभ्यर्थी के भाषा ज्ञान, शिक्षक अभिरुचि, सामान्य अध्ययन पर आधारित लिखित परीक्षा एवं केंद्र सरकार अथवा राज्य सरकार द्वारा अर्हता निर्धारित टीईटी, सीटीईटी के प्राप्त अंकों के एक बटे चार अंक तथा अभ्यर्थी के मेरिट का भी अंक निर्धारण किया जाएगा। तो जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती है उसका प्रारूप किसी भी तरह से कोई भी इसमें चेंज नहीं किया गया है, लेकिन lt grade भर्ती में इंटरव्यू यहाँ पे जोड़ दिया गया है। तो ये जो lt grade शिक्षक भर्ती और TGT PGT की जो भर्तियाँ हैं उन सब में जो है ये चीज़ें आ गई हैं नई। इसको आप लोग जरूर देखिए और इस पीडीएफ को मैं telegram ग्रुप में शेयर कर रहा हूँ। जो लोग telegram ग्रुप ज्वाइन ना किए हों telegram ग्रुप ज्वाइन कर लें और डिटेल में इसकी स्टडी कर लें।